सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। स्वागत करता हूँ आपका दोबारा से revive Coding में। अरे पिछली वीडियो में हमने देखा था, है ना, कि ये वर्कर क्या होता है, ठीक है, और फिर उसमें वॉचर क्या होता है, ये दोनों चीज़ों को हमने कॉन्सेप्ट बड़े अच्छे से समझा था। और हमने ये भी समझा था कि यार इफेक्ट्स क्या होते हैं, उसमें से दो इफेक्ट्स हमने यहाँ देखे थे, टेक एवरी और टेक लेटेस्ट, राइट। और हमने बोला था कि यार मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि बेसिकली जो आपका मेन एप्लीकेशन है, जो मेन फाइल है, जो app.js है, राइट, तो उसमें आप किस तरीके से चीज़ों को सेटअप करते हो, ठीक है। तो अभी देखो यार ये मेरा मेन फोल्डर है या फिर मेरा ये मेन फाइल है जो कि आपको ये बताएगा कि जब आप अपने एप्लीकेशन में कुछ काम करना चाहते हो तो किस तरीके से करोगे। मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूँ, I think अब आपको सारी चीज़ें अच्छे से दिख रही होंगी, राइट, ठीक है। चलो तो अब यार इस चीज़ से तो आप पहले फेमिलियर हो, ठीक है। और अगर यार मैं सिंपल दोबारा से कहता हूँ, अगर आप Redux टूल किट या Redux के बारे में नहीं जानते तो यार मैंने उसकी प्लेलिस्ट डाली हुई है, राइट, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हो, सीख सकते हो, ठीक है। तो अभी मैं यार उस बेसिक कॉन्सेप्ट पर तो नहीं जाने वाला, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा है कि ये Redux Saga का प्लेलिस्ट है, ठीक है, तो आपको Redux की नॉलेज या Redux टूल किट की नॉलेज थोड़ी बहुत होनी चाहिए, ठीक है। चलो अभी यार वही सेम सिंपल सा बेसिक सेटअप है, कुछ ज़्यादा कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। मतलब हमने क्या किया यार, वही अपना config स्टोर इंपोर्ट किया है, ठीक है, कहाँ से इंपोर्ट किया, वही वो Redux टूल किट से अपन ने इंपोर्ट किया, ठीक है। और उसके बाद ये क्रिएट मिडिलवेयर हमने फंक्शन, ये भी हमने Redux Saga से इंपोर्ट किया हुआ है, ठीक है। अभी जो क्रिएट जो सागा मिडिलवेयर है, ठीक है, इसी का हम यूज़ करेंगे ताकि हम जो मिडिलवेयर्स है, मतलब जो हमारा सागा है, जो Redux Saga है, उसको हम एज एन मिडिलवेयर यूज़ कर पाएँ, ठीक है। और मिडिलवेयर को क्रिएट करने के लिए हम इसका यूज़ करेंगे, नाम से क्लियर है, राइट। इसके अलावा जो हमने यार इंपोर्ट किया हुआ वो क्या अपना रिड्यूसर इंपोर्ट किया है, कहाँ से यार, जो हमने जहाँ हमने जो रिड्यूसर बनाया होगा, राइट, अपना Redux का, ठीक है, तो हमने वहाँ से अपना रिड्यूसर इंपोर्ट कर लिया। और फिर फाइनली मैंने माई सागा नाम से अपना सागा जो मैंने बनाया हुआ, मतलब ये मेरा जनरेटर फंक्शन है, राइट, ये जो मेरा जनरेटर फंक्शन है जो मैंने यहाँ बनाया था, ऊपर देखो हम कल बना रहे थे ना, ठीक है, यहाँ देखो, तो ये जो हमने यहाँ से एक्सपोर्ट किया था माई सागा, ठीक है, इसी को हमने क्या किया, यहाँ इंपोर्ट किया हुआ है, यहाँ हमने इंपोर्ट कर लिया। क्लियर है, सिंपल है, राइट। चलो अब इसको दोबारा बड़ा कर लेते हैं। अब देखो अब हमने क्या किया, यहाँ हमने अपना सागा क्रिएट किया है, ठीक है। तो मैंने कोई भी नाम ले लिया, कोई ज़रूरी नहीं है कि आप यहाँ सागा मिडिलवेयर लिखो, आप अपने जो मर्जी नाम अपनी श्रद्धा के अनुसार रख सकते हो, ठीक है। श्रद्धा मत रखना, बुरा मान जाएगी, राइट। तो चलो यहाँ देखो, तो हमने क्रिएट मिडिलवेयर इस तरीके से इसका एक इंस्टेंस बना लिया, ठीक है। तो हमने उस इंस्टेंस का नाम दे दिया सागा मिडिलवेयर, ठीक है। और एज यूजुअल जैसा कि हम स्टोर बनाते हैं तो स्टोर में सबसे पहली चीज़ क्या कन्फर्म पास करते हैं, रिड्यूसर पास करते हैं, ठीक है। जो भी हमने रिड्यूसर हमने बनाया हुआ उसको हम पास करते हैं, या तो हमने जो कंबाइन रिड्यूसर या हम जिसको रूट रिड्यूसर कहते हैं, ठीक है, तो हम या तो उसको सबसे पहला एज एन आर्गूमेंट पास करते हैं इस कन्फिग स्टोर के अंदर, राइट। तो वही चीज़ हमने यहाँ की है, ठीक है। सबसे पहले तो यार हमने अपना रिड्यूसर यहाँ पास कर दिया, ठीक है। आप देखो कन्फिग स्टोर हमने लिखा, उसके बाद एक करली ब्रेसेस लिया और उसके बाद हमने सबसे पहले अपना रिड्यूसर पास कर दिया, ठीक है। अब जो दूसरा आर्गूमेंट होता है, है ना, जो दूसरा आर्गूमेंट होता है वो हमारा क्या होता है, वो हमारा मिडिल वेयर्स होते हैं, ठीक है। तो इसी जगह पर हम अपने सारे के सारे मिडिल वेयर्स रखते हैं जो भी अपने को एप्लीकेशन में अपने यूज़ करने हैं, ठीक है। तो आप यहाँ देखो हमने क्या किया, हमने यहाँ मिडिल वेयर नाम का एक मान लो की यहाँ डिफाइन किया, ठीक है, और इसके अंदर हमने ये गेट डिफ़ॉल्ट मिडिलवेयर इस तरीके से दे दिया और फिर हमने यहाँ, अगर आपको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ यार, ये देखो, तो हमने यहाँ क्या किया हुआ है, हमने इस गेट डिफाइंड मिडिलवेयर के अंदर हमने ये फंक्शन कॉल कराया हुआ है, ठीक है, और इसके बाद हमने बोला कि कॉनकेट, कॉनकेट अभी क्या कर रहा है कि यार मैं मान लो कि अभी तो मैं यहाँ एक मैंने मिडिलवेयर बनाया, राइट, ठीक है, अभी कोई ज़रूरी नहीं था कि हम इसको इस तरीके से यूज़ करते, राइट। तो मैं क्या कर सकता था, मैं डायरेक्ट इसको मैं डायरेक्ट इसको अप्लाई मिडिलवेयर का यूज़ करके, मतलब मैं एक अप्लाई मिडिलवेयर का यहाँ से Redux टूल किट से अपना फंक्शन इंपोर्ट करता, ठीक है, फिर यहाँ अप्लाई मिडिलवेयर लिख देता और उसके बाद उसमें इसको पास कर देता, ठीक है, मैं ये भी कर सकता था, ठीक है। इसके अलावा हमने यहाँ क्या किया, हमने यहाँ यहाँ गेट डिफ़ॉल्ट मिडिलवेयर का यूज़ किया हुआ है, ठीक है, और गेट डिफ़ॉल्ट मिडिलवेयर हमने बस एक फंक्शन मतलब नाम बनाया कि मतलब हम यहाँ एक कॉलबैक फंक्शन बना रहे हैं, राइट, और इस कॉलबैक फंक्शन में जो भी हम यहाँ से पास कर रहे हैं, क्योंकि मिडिलवेयर का फंक्शन यहाँ से पास होगा, ठीक है, तो हमने उसको पास कर दिया और फिर हमने क्या बोला कि यार गेट डिफाइंड मिडिलवेयर में जितने भी हमारे मिडिलवेयर हैं हम उसको कॉन्कैटिनेट करना चाहते हैं, मतलब कॉन्कैटिनेट का क्या मतलब होता है, हम उसको जोड़ना चाहते हैं, ठीक है, मतलब तो बस इतना ही है इसका मतलब, ठीक है। तो इसका मतलब मान लो कि यहाँ मेरे पास अभी एक ही मिडिलवेयर है ना, जिसको हमने बनाया सागा मिडिलवेयर करके, ठीक है, तो यहाँ मैंने ये पास कर दिया। अगर मान लो कि मेरे पास यहाँ दस मिडिलवेयर होते, ठीक है, तो मैं यहाँ क्या करता, मैं यहाँ वही get default middleware dot concat करने के बाद यहाँ जितने भी मेरे मिडिलवेयर थे comma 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 करके सबको लगा देता, ठीक है। तो इससे मेरे इस स्टोर को, इस रिड्यूसर्स को, मतलब इस मेरे Redux को पता चल जाता कि यार मैं इस तरह के सारे इन सभी मिडिलवेयर्स को अपने में, अपने इस फ्लो में यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। और फाइनली मेरे को क्या करना पड़ता है, जो भी मैंने मिडिलवेयर बनाया उसको रन करना पड़ता है, ठीक है, मतलब उसको बताना पड़ता है कि मैं कौन से, मतलब देखो यार ये थोड़ा सा ध्यान से समझो, मैं इसको थोड़ा सा दोबारा से रिपीट करूँगा, आपको लगेगा कि शायद मैं रिपीट कर रहा हूँ मगर थोड़ा ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ हम जो saga middleware dot run कर रहे हैं, ठीक है, और इसके अंदर हमने माई सागा डिफाइन किया हुआ, ठीक है। अब यहाँ हो क्या रहा है, देखो सबसे पहले तो मैंने ये एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया, ठीक है, ये वो एनवायरनमेंट है, ठीक है, जिसकी मदद से बेसिकली हम क्या करेंगे, हम अपने जो Redux Saga के जो हमारे जनरेटर फंक्शंस हैं उसको हम ट्रिगर कर सकते हैं, ठीक है, और हम उससे अपने रिड्यूसर के साथ कनेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये ध्यान में रखना। तो क्या है यार, ये वो क्रिएट मिडिलवेयर नाम की मेथड है जिसकी हम मदद से ये काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ एक इंस्टेंस बना लिया इसका, ठीक है, और इस इंस्टेंस में रन करने के बाद यहाँ जो आप देख रहे हो डॉट रन, ये डॉट रन इसका एक, इस आ, हमारे इस मॉड्यूल का एक मेथड है, है ना, इस मॉड्यूल के एक मेथड है डॉट रन, ठीक। अब ये रन क्या कर रहा है, रन बोल रहा है कि यार किस किस मिडिलवेयर को एक्टिवेट करना है, किस किस मिडिलवेयर को एक्टिवेट करना, मतलब किस किस हमारे जो हमारा Redux Saga में जितने भी हमने फंक्शंस बनाए हैं, ठीक है, उसमें से किस किस को एक्टिवेट करना है, ठीक है। तो हमने बोल दिया कि यार ये जो मैंने पहले बनाया था ना, ये जो मैंने पहले बनाया था ये, ये वाला फ़ाइल sagas dot J S में ये जो मेरा फ़ंक्शन है, ये जो मैंने माई सागा यहाँ मैंने फ़ंक्शन बनाया हुआ था, ठीक है, ये वाला, ये पूरा, ठीक है। तो मेरे को क्या करना है, इसको एक्सपोर्ट कर देना है, मतलब इसको मैं एक्टिवेट करना चाहता हूँ, ठीक। तो अभी माई सागा क्या करेगा, माई सागा मेरे को इसको एक्टिवेट कर देगा, ठीक है, और इस वाले जनरेटर फ़ंक्शन को एक्टिवेट कर देगा, ठीक है। अब ये दोनों एक्टिवेट होने से क्या हो जाएगा, जब जैसे जैसे मेरा ये ये वाला या फिर ये वाला, बेसिकली आप दोनों नहीं बना रहे हो, ठीक है, ये मतलब ये अल्टरनेटिव है, आप समझ लो, या तो सिर्फ आप ये बना रहे हो या तो सिर्फ ये बना रहे हो। अगर आपने दोनों बनाया तो क्या होगा, आपका सिस्टम आपको एरर दे देगा। क्यों? क्योंकि आप यार सेम नाम से दो फ़ंक्शन बना रहे हो, ठीक है। तो इसमें बेसिकली क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट हो जाएगा, सिस्टम को समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ आपको दो तो दिख रहे हैं मगर आप एक ही बना रहे हो, या तो आप ये बना रहे हो या तो आप ये बना रहे हो। अगर आपको दोनों बनाने हैं तो आप अलग अलग नाम रख लो, है ना। तो आपने मान लो कि हमने माई सागा वन रख दिया, इसको माई सागा रख दिया, और आपको अगर दोनों को ही क्या करना है कि एग्जीक्यूट करना है, आपको बताना है कि ठीक है दोनों फ़ंक्शन को ट्रिगर कर दो, ठीक है, मतलब दोनों वॉचर को रेडी कर दो, वो वॉच करना काम अपना शुरू कर ले, राइट। तो आप यहाँ करोगे, आप यहाँ sagas middleware dot run dot my saga आपने लिख दिया, फिर दोबारा से इसको लिखोगे saga middleware dot run और उसके बाद माई सागा वन उसमें डाल दोगे, राइट। तो इस तरीके से आप दोनों को ट्रिगर कर सकते हो, ठीक है। अब ये ट्रिगर होने के बाद क्या होगा, जैसा मैंने बोला था ये वॉचर होता है, तो हमेशा इस एक्शन के लिए हमेशा वॉच करता रहेगा, हमेशा रेडी रहेगा, अलर्ट रहेगा कि भाई जैसे ही मेरे एप्लीकेशन में ये वाला एक्शन ट्रिगर होता है तो मेरे को इसको ट्रिगर कर देना है, ठीक है। जैसे ही ये वाला एक्शन ट्रिगर होता है, ठीक है, तो मेरे को ये वाला एक्शन ट्रिगर कर देना है, राइट। तो ये वो काम करेगा हमारा सागा मिडिलवेयर, ठीक है। तो ये सागा मिडिलवेयर डॉट रन के अंदर आप वो अपना जनरेटर फ़ंक्शन या फिर उस वॉचर को डालोगे, उस वॉचर फ़ंक्शन को डालोगे जो आप ट्रिगर करना चाहते हो, जो आप चाहते हो कि मेरे एप्लीकेशन में रेडी हो जाए, ठीक है, मेरी इस एप्लीकेशन के शुरू होने के साथ साथ, ठीक है, समझ में आ गया। तो ये हमारा वो काम करता है सागा मिडिलवेयर या फिर क्रिएट सागा मिडिलवेयर, ठीक, क्लियर हो गया। दोबारा से हल्का सा दोबारा से रिफ्रेश कर लेते हैं कि क्या क्या किया हमने। हमने सिंपल से अपने स्टोर को कॉन्फ़िग करने के लिए सबसे पहले क्रिएट कॉन्फ़िग का यूज़ किया, उसके बाद हमने क्रिएट सागा मिडिलवेयर का यूज़ किया ताकि हम मिडिलवेयर को क्रिएट कर सकें। यहाँ हमने अपने मिडिलवेयर को क्रिएट किया, ठीक है, इसका इंस्टेंस, और यहाँ हमने sagas dot middleware dot run के अंदर हमने वो सभी के सभी वॉचर फंक्शंस डाल दिए जिसको हम ट्रिगर मतलब जिसको हम एक्टिवेट करना चाहते हैं, राइट। अब इसके बाद हमने यहाँ अपना स्टोर बनाया, स्टोर में सबसे पहले अपना रिड्यूसर जाता है तो हमने रिड्यूसर को भेज दिया, फिर मिडिलवेयर जाता है तो हमने मिडिलवेयर को भेज दिया, ठीक है। जितने भी हम मिडिलवेयर यूज़ करना चाहते थे उन सबको कॉन्केटिनेट कर दिया, राइट। सिंपल है। अब मेरा ये रिड्यूसर और ये जो मेरा मिडिलवेयर है दोनों एक साथ काम करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, राइट। तो इस तरीके से हम Redux Saga को सेटअप करते हैं अपने एप्लीकेशन में जहाँ भी हम इसको यूज़ करना चाहते हैं, ठीक है। और कहाँ ये हमारा जो पूरा का पूरा सेटअप होगा ये हमारे इस जो हमारा मेन फाइल होता है app.js, ठीक है, तो हम वहाँ ही अपना स्टोर को सेटअप करते हैं, ठीक है। तो इस पूरे सेटअप को भी हम वही उसी जगह पे करेंगे जहाँ हम अपना स्टोर सेटअप कर रहे होंगे, ठीक है। तो I hope यार आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। आगे जाके और क्लैरिटी आएगी यार जब हम इस हर एक चीज़ को इम्प्लीमेंट करके देख रहे होंगे अपनी एप्लीकेशन में डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल के साथ, ठीक है। तो यार इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो तब तक के लिए have a nice day and good bye.